इस तस्वीर में मौजूद ये चहरा इस वक्त पूरी यूपी पुलिस के लिए सिर्दर्द बना हुआ है नाम मुहम्मद असद पहचान अतीक एहमत का बेटा जुर्म उमेश पाल और उसके सुरक्षी कर्मियों की हत्या मगर सवाल ये है कि असद इस वक्त कहां है क्योंकि 24 परवरी के बाद से वो फरार है उसका आता पता किसी को नहीं मालूम शाइश्ता परवीन और मौहम्मद असद यानि मा बेटे की इस Most Wanted जोड़ी की तलाश प्रियाग राज में उमेश पाल हत्याकार्ण में यू पेपोलिस सरगर्मी से कर रही है बाप नमबरी बेटा दस नमबरी सौ से जादा मुकदमों का मुल्जिम बाप जेल में बंद है लेकिन शातिर बेटा फरार है उमेश पाल हत्याकार्ण में पिस्टल से अंधादून फाइरिक करने के बाद कितना शातिर है इसका खुला सा अब हो रहा है अतिक के तीसरे नमबर का बेटा असद इतना शातिर है कि पुलिस की आँख में धूल जोगने का प्लैन उसने पहले ही तयार कर लिया था वारदात के दिन वो इस सफेद क्रेटा कार के पिछली सीट पर बैठा था बताया जारा है कि उसे सिर्फ इस वज़े से मौके पर भेजा गया था ताकि अपनी निगरानी में इस लाइफ एक्शन को अंजाम दे सके लेकिन जोश में ना केवल वो क्रेटा कार से उतर गया बलकि फाइरिंग भी करने लगा बस असद की यही गलती उसकी सबसे बड़ी चूक शाबित हुई क्योंकि CCTV कैमरे में उसका चेहरा कैद हो गया हलाकि अपने जुर्म से बच निकलने का प्लैन उसने पहले ही तैकर लिया था असल में पहले से ही उसके नाम कोई जुर्म दर्च नहीं था मगल इस जुर्म को उसने अपने चाचा और पिता के कहने पर ही अनजाम दिया इसका खुलासा तब हुआ जब UPSTF की टीम लखनौ में यूनिवर्सल अपार्टमेंट के उसके फ्लैट पर छापे मारी के लिए पहुची लखनो के यूनिवर्सल अपार्टमेंट का 202 फ्लैट ये वही फ्लैट है जहां असद ने और सूटर्स ने यहां रुखने के लिए किया था बताया जा रहा है कि यहां असद का आना जाना है लेकिन पूलिस STF की यहां रेट हुई और इस फ्लैट को सील कर दिया गया है लेकिन आप जो तथे सामने आ रहे हैं कि असद की पूरी कोशिश थी कि साजिस्ट थी कि पुलिस को गुम्रा कर दिया जाए इसलिए उसने अपने मुबाइल को उस लोकेशन पर छोड़ा था एटियम से ट्रांजेक्शन भी किया गया ताकि ये पता चल सके कि असद की मौजूदगी लखनव में थी प्रियागराज में नहीं सबसे हरानी की बाद तो ये खुल कर सामने आई कि असद ने पुलिस को गुम्रा करने के लिए कुछ सबूतों को जान बूच कर इस तरीके से मौके पर छोड़ा ताकि तब तीश की तिशा भटक जाए फ्लैट से पुलिस को आशद के आईफोन बनामत हुआ एस्टिफ के मुताबिक ये उसने जान बूच कर यहां छोड़ा ताकि बाद में वो ये साबित कर सके कि उसकी लोकेशन प्रियागराज में नहीं लखनों में है इस ही चाल के तैट उसकी बूआ आईशा नूरी ने बादचीत में पूरे भरोसे के साथ दावा किया था कि वो लखनों में है अपने फ्लैट में है ये भरोसा उस साजिस की वज़े से था जिसके तहट असद ने अपने आईफोन अपने फ्लैट में छोड़ा लेकिन सिर्फ फोन ही नहीं अपने एटियम कार्ट से भी असद ने लखनों के एक एटियम से पैसे निकलवाए ताकि ये साबित हो सके कि वो लखनों में ही था यूपे पुलिस और स्टेफ की 22 टी में प्रियागराज हत्याकांट को लेकर रची गई ऐसी तमाम साजिशों का एक एक करके परदाफाश कर रही है ऐसे में इस पूरे वीडियो पे आपकी क्या राय है कॉमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं साथी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब करें